कि आपका स्वागत है जैसा कि मैं आपका मैथमेटिक्स टीचर तुड़ी विल भी स्टार्ट अ पोलिनॉमियल लेक्च्छर टेंड ठीक है बच्छों वेरी गुड सत्य प्रकाश श्चन स्वास्थिक चितिष एंड तो अलस्टुदेंट रिप्लाई मी वास अंड साउंड आ किलियर ठीक है बच्छों तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं जैसे मैंने आप लोगों को पढ़ाया था कि कैसे हम लोग जो है डिवीजन अल्गोरित्म को समझें ठीक है यानि डिवीजन अल्गोरित्म फॉर दी पॉलिनॉमियल्स और इसकी क्या प्रोपर्टीद है ठीक ह तो सभी लोगोंने किलियर बोना तो मैंने कहा बोला कि इस पर एक कोश्चन जो आता है बोर्ड में यह ओल कोश्चन और बोर्ड होंगे इंपोर्टेंट जो बोर्ड इजामनेशन में आपके आएंगे तो इस पर ध्यान देना जो पैटर्न चेंज हुआ है बोर्ड का जैसे नहीं आपको आएगा तो मैं उसको बताऊंगा कि कैसे करना है और फिर लास्ट लेक्चर इसमें हम बताएंगे केस स्टडी कोश्चन ठीक है बच्चों तो जैसे मैंने गाहा था कि डिवीजन एल्गोरिफ्म फॉर पॉलिनॉमियल यह होता है जो डिवीजन प्रोसेस के लि रिमेंडर इस और एक्स देन नाओ दी फॉर्मूला ओफ डिवीडेंट जब हम पूट करेंगे तो यहाँ पे पी एक्स कोश्य एंड क्यू एक्स डिवीजर जी एक्स और रिमेंडर आरेक्स तो इसी को हम लोगों को प्रूव करना है और इसी से बहुत सारे कोशन को प्रैक्टिस करना है तो इस आल्सो नोन एज डिवीजन एल्गोरिफ्म पॉर पॉलिनॉमियल ओके तो इस रिजल्ट इस नोन एज डिवीजन एल्गोरि भी ऐसा आपने पढ़ा था इकली डिवीजन अल्गोरिफ्म बट यहां पर चेंजों की डिवीजन प्रोसेस है तो ऐसे बहुत सारे कोशन आते हैं प्रूवी डैट लिखा रहाता है कि प्रूव डैट दी कोशन डिवीजन अल्गोरिफ्म पॉर तो हम लोग कोशन वाई समझे और इसकी प्रोपर्टी को समझेंगे की कैसे होता है जैसे फौर एक्जामपल कि हम हम एक्स में एक्स प्लस वन का डिवाइड कर रहे हैं तो एक्स वन जहा क्या हो गया एक्स यहां माइनस हो गया तो Angry그 इस क्या हो गया 1 तो अगर इसको हमको प्रूफ करना है x plus 1 equal to तो कैसे करेंगे यानि dividend equal to division into quotient plus remainder तो हमें आगया finally हो गया x plus 1 equal to x plus 1 तो हैंस क्या हो गया verified यानि यह होता है division property ठीक है यानि आराम से हम लोग divide करके उसको इस property से prove कर सकते हैं तो किलियर है बच्चो reply me तो इसका कमाल क्या है question wise समझते हैं for example देखिए यह very very important question है और यह कहां पर है ठीक है very very important question यह optional chapter का है आपके ncrt का important question इसको जरूर practice करना है दो-तीन बार practice करना है very good अंजली ठीक है खुश्बू सत्य प्रकाश शिवेग चलिए तो सब लोग पहले question को अच्छे से समझ लीजिए इसके बाद हम लोग करते है question को की कैसे करना है तो question में है कि if the polynomial x4-6xq 16xx-25x plus 10 is divided by another polynomial xx-2x plus k then remainder comes x plus a तो find k and a ठीक है यह सब 4 marks और 3 marks में question आते आते हैं तो very very important तो कैसे करेंगे division process से करना है तो division process यहीं division algorithm 2x plus k से हम लोग divide करेंगे x4-6xq plus 16xx-25x plus 10 यहां केवल divide process से समझना है ठीक है और by comparing method बहुत सारे ऐसे question होंगे जो factor wise होंगे वहां पर बताया नहीं रहेगा वो भी बताएंगे question एक एक करके so very very important ठीक है अच्छे से समझना है इसको तो जैसे ही हम लोग यहां पर करेंगे question में तो कैसे पहले power को कर लेते हैं एक एक स्वायर है तो हम लोग एक एक स्वायर से multiply करें तो एकस क्या हो जाएगा 4 minus अब 2x में करेंगे एक स्वायर का तो कितना हो जाएगा 2x q और यहां finally k x x स्वायर है तो यह किसी में नहीं है तो हम लोग k x स्वायर लास्ट में करेंगे किते लोग को लगएगा कि 16 x x स्वायर के जगा पे हम लोग क्यों नहीं कर रहे हैं क्योंकि यह constant है ना add होगा ना सबस्ट्राइट होगा ठीक है दो नो नॉट लाइक टम्स तो इसलिए हम लोग के को किनारे कर लिए यह प्रोसेस थोड़ा सा न्यू है आपके लिए तो आप ऐसे भी कर सकते हैं अब सिंबल और चेंड तो यह निगेटीव यह पॉस्टीव यह निगेटीव तो यह कैंसल हो प्रोस्टीव या रागिए प्लस यहां पे के एक सकते हैं तो पहले 16 मेलव को लिख लेते हैं 16xadों फिर मेल सकते हैं ऐसे करते करना है इसके बाद next में करना है हमको minus 4 x q तो किसे multiply करेंगे minus 4 x से तो करेंगे तो कितना आ जाएगा minus 4 x q ठीक है और 2 4 जा 8 x x वायर minus minus क्या हो जाएगा plus 8 x x वायर और फिर k में करेंगे तो तो आ जाएगा minus 4 k x ठीक है इस चीज को बस ध्यान में रखना है यहां पर कोई गलती नहीं करनी है अब symbol change हो जाएगा देखो यह negative positive हो जाएगा यह negative हो जाएगा यह positive हो जाएगा तो यहां cancel हो गया और 16 और 8 जोडेंगे तो यहां पर माइनस वाला यह symbol का कोई नहीं है तो 16 में से 8 8 x x वायर ठीक है माइनस के x x वायर प्लस 4 k x ठीक है equal to यहां कितना बचा है माइनस 25 x प्लस 10 एक साथ सब को लिख सकते हैं ठीक है इससे करना है हम लोगो तो यहां तक सब को किलियर है reply में सहस्या नो चलिए sir color change कर दीजिए समझ में नहीं आ रहा है बिल्कुल color change कर दिए black color में कर दे रहें लीजी black color में कर दिए आपका अन्रिव जी ठीक है तो जल्दी से reply करिए सबी लोग यहां तक clear है सबका चलिये तो अब क्या करेंगे हमारा finally देखो x xy रहें तो हम लोग कब तक divide करते रहेंगे जब यहां तक क्या है power degree से मोँ square है जब तक करते रहेंगे तो जैसे ही आप यहां पर 8 से करेंगे मालो 4 प्लस 8 से तो हो जाएगा 8x स्वायर ठीक है और 2 से करेंगे तो 2 8 जा 16 माइनस 16x जहां बना सेम कटेगरी है उसी के किना रहे देंगे फिर k से करेंगे तो हो जाएगा प्लस 8k ठीक है यहां माइनस यहां प्लस यहां माइनस अब यह कैंसल हो गया अब यहां पे क्या प्पचा माइनस के एकस एकस हो यह रहा हा रहा है इस डिगरी फिर यहां पे 4kx और यहां पे 25 प्लस 16 अब तो माइनस 9x अब यहां पे minus 8K plus 10 ठीक है इस पर द्यान देना है अभी भी value x x wire है x x wire है तो जब तक highest degree x x wire तक चलेगा highest degree क्या है x x wire तब तक हम divide करते रहेंगे ठीक है तो अब यहाँ पर किसे जाएगा तो k से जाएगा k में multiply करेंगे x x wire का तो कितना हो जाएगा कि माइनस करेंगे क्योंकि यहाँ minus k x x wire है तो minus k से करेंगे यहाँ पर table पढ़ेंगे minus k से तो क्या हो जाएगा minus k x x wire फिर माइनस माइनस प्लस 2 k x फिर माइनस प्लस माइनस k स्क्वार अभी यहाँ हाँ साइन पोस्टिव निगेटिव पोस्टिव सो k x x wire k x wire cancel पोर में से 2 2 k x minus 9 x प्लस k स्क्वार माइनस 8 k प्लस 10 यह फाइनली अब नहीं जाएगा क्यूंकि x का जो degree है वन हो गया और यहाँ x का highest degree तो कब तक करना है ध्यान में रखना है जब तक highest degree x x wire तक है divide करने का यहीं नहीं है कब जब k वाले कोशन हो हो ए वाले कोशन हो बी-वाले कोशन हो क्योंकि इसी में बहुत सारे लोगों को problem हो खासकर divide में तो divide बहुत easy तरीके से आप simple कर सकते हो अब देखो मेरा remainder कितना आ गया इतना आ गया और question में remainder कितना दिया है x plus a remainder कितना दिया है x plus a तो now ध्यान रहे है remainder equal to x plus a तो finally हमारा remainder कितना निकला है 2kx minus 9x plus k square minus 8k plus 10 equal to x plus a तो क्या करना है now comparing क्या कराना है comparing क्योंकि remainder equal to remainder यही है यही पर बहुत सारे बच्चों को confusion होता है ठीक है इस पर ध्यान देना है ठीक है कि कैसे हम लोग करेंगे यानि आपको comparing करते वक्त x x का ध्यान रखना है तो यहाँ common लेंगे तो कितना हो जाएगा 2k minus 9x और plus यहाँ पर बच्चा कितना k square minus 8k plus 10 अब यहाँ पर 1x plus a finally तो यहाँ x x cancel तो यहाँ कितना हुआ finally compare करने के बाद 2k minus 9 equal to 1 तो यहाँ पर हो गया 2k equal to 9 इधर जाएगा तो plus 9 plus 1 तो 2k equal to 10 so k की value आ गई 5 comparing के बाद यहीं पर बहुत सारे बच्चों का confusion होता है ठीक है confusion दूर कर लेना है doubt clear कर लेना है कि हम लोगों को क्या करना है यहाँ पर comparing remainder की value कितनी आई है इसको बोलते है remainder remainder की value यहाँ पर कितना दिया है x plus a तो यहाँ x के आगे कुछ नहीं लगा है तो हम इसको 1x plus a तो x x cancel तो 2k minus 1 और फिर finally अब इसका comparing इसके साथ अब दिया है कि k square ध्यान में रखना है finally k square minus 8k plus 10 equal to a अब k की value 5 पूट करें तो 5 का square 25 क्योंकि k की value 5 निकल चुका है 8 5 जा 40 plus 10 equal to a 25 और 10 35 minus 40 so a की value आ गई minus 5 यानि k का answer 5 और a की value minus 5 चलिए once time more सभी लोगों ने बोला है तो इसमें क्या करना है repeat कुछ भी नहीं करना आप divide पे ध्यान देंगे ठीक है आपको कहां पे comparing होगा यहां पे divide में आपको problem हो रहा है तो divide करते वक्त बस ध्यान देना है कि हम लोग किस पे ध्यान देंगे तो value पे power पे ध्यान देंगे highest degree पे ठीक है एक बार और से अच्छे से सब लोग समझ लीजिए सभी लोगों को clear है reply me say us या नो जहां पे ध्यान में रखना है क्या तो divide में हम लोग ऐसे कोशनों में divide पे ज्यादा ध्यान देते हैं जैसे k वाले में आप लोगों को problem होता है तो k वालों में कैसे करना है very simple जैसे highest degree यहां क्या है 2 तो हम x4 है तो x-squire से multiply करेंगे तो यह तीनों में multiply करेंगे x4 फिर यहां पे हो जाएगा 2xq और फिर k से करेंगे तो k x-squire अब यहां पे देखो x4 हो गया यहां xq का term चल रहा है और यहां k x-squire है यहां 16 x-squire कितने लोग यहीं पे लिखते हैं x-squ लेकिन यह के न तो add होगा न सबस्ट्रैक्ट होगा तो इसलिए इसमें के वाले पर नहीं देंगे किनारे इसको कर लेंगे लास्ट में अब हम लोग सिस्टमाटिक गंग से highest power को ढूंड़ेंगे तो highest power क्या है 3 तो 6 में से 2 गया minus 4 xq फिर 16 x-squire जितना भी value है सब को हम यहा x का multiply करेंगे तो 4 x q यहीं 4 x के divide करना है तो यानि divide process को अच्छे से करना है और last में जो remainder क्योंकि अब हम divide नहीं कर पाएंगे क्योंकि यहां highest degree क्या है x xy और यहां highest degree क्या है x जब भी divide करेंगे तो यहां x xy से term रहने चाहिए तब जाके होगा ठीक है यानि कूल मिला जो ल pairing कराना है जो भी remainder का है तो second question से फिर समझ लेते हैं again ठीक है यानि ऐसे question को आपको घबडाना नहीं है very very easy and simple चलिए सभी लोग ने बोल दिया yes तो second question से समझते हैं देखो यह ठीक है यह question बहुत सारे लोग गलती करते हैं यही Olympiad examination में से कल भी बहुत सारे लोगों ने पूछ फैक्टर के रूप में ठीक है जब भी हम लोग class 9th में पढ़ते थे factor theorem class 9th में पढ़ते थे कौन सा theorem factor theorem तो factor theorem का मतलब क्या होता था its remainder equal to 0 कहीं remainder दिया रहेगा और कहीं remainder नहीं दिया रहेगा तो जैसे के वाले question में remainder दिया था लेकिन actual वही remainder नहीं आएगा एक्स प्लस है वो comparing कराया गया remainder जो है लेकिन जहां पर factor होंगे या divisible होंगे इसका दूसरा नाम होगा divisible तो जब भी divisible divided और divisible में फर्क है बच्चों अच्छे से ध्यान दो जब divisible है यह नहीं number divisible तो देन remainder equal to क्या होता है 0 always remainder 0 होता है तो इस पर ध्यान देना है कि हम लोग कैसे समझेंगे और कैसे होता है ठीक है तो इस पर ध्यान दे क्या कि divisible है तो remainder equal to 0 और factor theorem में हमेशा remainder equal to 0 लेते हैं ठीक है तो यह कितने लोग question class ninth का माल लेते हैं ठीक है कि चलिए divisible है यह class ninth का हम लोगों ने पढ़ा था कि x की value निकालेंगे दो equation बनाएंगे ऐसे करेंगे wrongable होई नहीं पाएगा क्यों देखो x की value क्यों नहीं हो पाएगा देखो class ninth में क्या property थी करने के लिए तो class ninth में हम लोग का यह था class ninth तुम समझ रहते हैं यही गलती को कि because यह कहां पढ़ रहे हो 10th में तो x square plus one equal to zero लगाएंगे तो यहाँ x square equal to minus one आ जाएगा और x equal to यहाँ minus root तो इसी को बोले थे कि यह कहां चला जाएगा यह ninth का उल्टा class 11th में चला जाएगा यानि यह class 11th है तो इसी को बोला था इसको हम लोग बोलते हैं imaginary number कौन सा number imaginary number तो x की value लगा के हम लोग नहीं कर सकते हैं not a possible in a class ninth तो अब क्या हो जाएगा यह इसको solve करने का तरीका क्या होता है कि इसको हम लोग i से denote करते हैं किसे denote करते हैं i से every imaginary number denoted by i जैसे बताया था इसलिए every question जब भी x square plus 1 आए अगर यहीं x square minus 1 होता तो धिलू question होता या easy question होता ठीक है लेकिन ऐसा possible नहीं है तो अब यह क्या हो जाता देखो यहाँ पर x square equal to जब भी हम लोग लिखते हैं तो i square को हम लोग minus यह देते हैं value 1 तो यानि जब हम यहाँ पर minus 1 लिखेंगे यहाँ पर minus 1 की value i square put करेंगे तो x की value plus i और minus i आएगी यानि iota में चलेंगे इसको i for denoted by iota ठीक है तो अब i iota अब class 11th में फिर iota वाली value तो कैसे बनाएंगे तो इसलिए class 10th में इसको क्या बनाया गया इसलिए हम पढ़ रहा है तो division algorithm का कमाल यानि division algorithm एक ऐसा process है जो हम लोगों को यह iota और class 11th में नहीं करने देगा easy करने देगा तो इसलिए ऐसा समझना होगा ठीक है नहीं तो नहीं हो पाएगा ठीक है तो इसलिए हम लोग अपने method से करेंगे यानि किस method से करेंगे not in a class 11th क्या है class 10th यह board का question है यानि important तो कैसे करेंगे तो अब लगाएंगे इसमें हम लोग division algorithm process यानि हम लोग क्या करेंगे x x y plus 1 में divide करेंगे x 4 x q 8 x x y a x plus b ठीक है वेरी वेरी important question ठीक है बहुत बार board examination में पूछा गया है ठीक है तो अच्छे से ध्यान देना है ठीक है तो आप देखिए क्या कर रहा है find the values of a and b so that x 4 x q 8 x x y a x plus b is the divisible by x x y plus 1 बिल्कुल clear है सिवेश सिक्रवर्ती आपका mobile खराब है बाकी सभी बच्चों का comment नहीं आ रहा है तो इसलिए आपको अपने mobile का दुरूस्त करा ले ठीक है आप mobile से चेक करें अपने सारी value देखिए किसी का भी खराब होता है तो सभी बच्चे comment देते हैं तो सिवेश अपने mobile को फिर से update करने या mobile पर ध्यान दें ठीक है या थोड़ा सा अपना जो है light बढ़ा लें अपना brightness कर लें तो your own problem आपके mobile से स्वेश ध्यान दीजिए reply me से अस्यानो ठीक है बाकी सभी बच्चों का clear है बच्चों question clear है ठीक है अच्छे से समझना है reply में से अस्यानो चलिए सभी बच्चों हमको reply करें clear है question कोई problem है तो जल्दी से reply कर दीजिए चलिए हर्शीत very good बहुत लेट आप जुड़े लेकिन अच्छे से ध्यान में रखिए चलिए तो क्या करना है very good छितीज तो सभी लोग divide करना है हमको अच्छे से तो कैसे करें देखो एक्स फोर है यहाँ पे तो हम लोग किसे multiply करें x x-wire से तो x x-wire में x x-wire करेंगे तो x 4 हो जाएगा फिर one से भी multiply करना होता है one से x x-wire करेंगे तो x x-wire जो same category है उसी के पास करते हैं, दोनों को देते हैं, ठीक है, तो अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे यह निगेटीफ, यह निगेटीफ, तो यह cancel हो गया, तो यहाँ पे highest power सबसे पहले लिखा जाता है, highest power क्या है, xq, और यहाँ पे हो गया यह, यह symbol का कोई काम नहीं होता है, यह minus करना है, तो 8 में xxwire का करेंगे, तो 7xxwire, यहीं पे हम पूरा भी उतार सकते हैं, या directly ऐसे भी कर सकते हैं, अब xq है, तो xq मां divide करेंगे, कितने से multiply करना होगा, x से, तो x में xxwire का करेंगे, तो xq आएगा, 1 में x का करेंगे, तो यह x आएगा, तो x प्लस b, यानि हम लोग यहाँ पर 1 में करेंगे, तो x आएगा, तो 100, अब यहाँ पर करेंगे negative, negative, same category के पास, ठीक है, अब यहाँ पर highest power पहले लिखेंगे, तो क्या है, 7xxwire, अब यहाँ पर यह value नहीं हो सकती है, क्योंकि a है, यहाँ पर कुछ नहीं, तो 1 है, तो अब इसको हम पूरा ऐसे लिख सकते ह है, ax minus, ठीक है, 1x, और last में उतार देंगे b, ठीक है, अब highest power क्या है, xxwire, यहाँ भी xxwire है, तो अब इसी से जाएगा, तो जब हम इसको multiply करेंगे, तो कितने से करेंगे, 7 से करेंगे, तो कितना जाएगा, 7xxwire, और फिर इसे करेंगे, तो 1 into 7, 7 हो जाएगा, यहीं पर में बहुत सारे बच्चों को problem होता है, division algorithm है, ठीक है, तो अब ध्यान देना है, यह minus, यह minus, तो यह cancel हो गया, तो so, अब x minus 1x, और यहाँ पर बचा b minus 7, इस symbol का कोई जरूरत नहीं होता है, तो क्या हो गया, b minus 7, अब हम लोग क्या करेंगे, यह हमारा finally निकला, इसी को कहते हैं, remainder, क्या कहते हैं, remainder, अब यहाँ, हाँ, पर क्या question में दिया है, divisible by x, x, y, plus 1, यही उल्लू बनाया, divisible by, तो divisible by का मतलब क्या होता है, मैंने अभी बताया, divisible का मतलब क्या होता है, तो मैंने यही हमारा divisible का मतलब, remainder equal to 0, तो मेरा remainder कितना है तो remainder आया x minus 1x और b minus 7 equal to क्या हो गया 0 अब 0 को यहाँ comparing कराना है तो 0 को कैसे लिखते हैं 0x plus 0 now comparing यहीं पर समझना है बहुत सारे बच्चों को जो problem होता है यानि comparing we get यानि हम लोगों को क्या करना सीखना है comparing सीखना है तो अब यहाँ पर x common ले लेंगे तो क्या हो जाएगा a minus 1 और यहाँ b minus 7 यानि हम 0 को इतना लिख सकते हैं remainder दिया रहेगा यानि क्या करा रहा है एक remainder को छुपा दिया है remainder के साथ comparing कराना है remainder का खेल इसको बोल सकते हैं यानि comparing method तो अब यहाँ पर देखो 0 into x plus 0 तो so x x cancel तो यहाँ पर a minus 1 0 के equal होगा यानि a minus 1 equal to 0 सो फाइनली a equal to 1 हो गया और यहाँ क्या हुआ बी minus 7 equal to 0 बी minus 7 equal to 0 तो सो बी equal to कितना हो गया 7 यानि a की value आ गया 1 और b की value कितना आ गया 7 सो फाइनली answer is 1 और 7 ठीक है clear डे बच्चो reply में से अस्या नो चलिए सभी लोगों ने कर दिया यस मौमाद असन जी very good शत्य प्रकाष खुश्बू चिती शात्विक हर्षित very good चलिए तो सभी लोगों का आ गया अच्छे से जवाब तो clear होना चाहिए यानि किसका हम लोग खेलवाड खेल रहे हैं तो हम लोग खेल रहे हैं किसका clear है यानि comparing method remainder एक given है और एक remainder हम लोग divide से निकाल रहे हैं यानि इसी को कहते हैं division algorithm for polynomial यानि हम लोग कैसे division process से value को find out कर रहे हैं चलिए फिर एक बार समझेंगे next question से जैसे यह question ठीक है यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है if the polynomial x4 2xq 8xxy 12x plus 18 is divided by another polynomial यहाँ divided है यानि कोई भी हम लोग process में divide करते हैं तो divided में एक होता है divided एक होता है divisible divisible में हमेशा remainder 0 होता है बट अगर divided रहेगा तो वहाँ remainder की value दिया रहेगा यहां remainder की value दिया गया है px plus q तो find the values of p and q find the values of q p and q तो यानि क्या करना है comparing of remainder यानि remainder का compare कराना है तो हम लोग कौन सा process लगा रहे हैं तो हम लोग लगा रहे है division algorithm process कौन सा process division algorithm process यहीं इसका कमाल है ठीक है कोई भी factor का अचाहें ऐसे question दिया रहेगा तो हम लोग क्या करेंगे तो यहां x square plus 5 में divide करेंगे x4 2x q 8x square 12x plus 18 divide करेंगे किस से करेंगे x square plus 5 से ठीक है अब हम लोग divide करेंगे यहां highest degree क्या है x4 यहां क्या है x square तो किस से करना है x square से तो करेंगे कितना हो जाएगा x4 ठीक है अब 5 से करेंगे तो 5 x square finally x square का यहां है यहीं ध्यान देना है ठीक है बिल्कुल नहीं घबडाना है कि हम लोगों को जो value दिया गया है वो किसके term में दिया गया तो अब यहां पे हो गया minus अब highest degree पहले लिखते हैं तो 2x cube यह cancel हो गया और 8 में से 5 3x square very simple question अब अराम से कर सकते हैं हम 2x से divide करेंगे कितना हो जाएगा 2x cube और finally 12x यहां दिया गया है प्लस 18 ठीक है तो अब यहां पे 5 2 जा 10x ध्यान देना है बच्छो निगेटीव निगेटीव इस दिगरी पहले लिखा करो 3x square ठीक है अब यहां 12 में से 2 2x plus कितना 18 अब यहां करेंगे हम लोग highest degree क्या है x square तो 3 से करेंगे ठीक है बच्छो किलियर है reply मी से अस्यानो बहुत सिंपल है इसको हम लोग कर सकते हैं तो कितना आ जाएगा 3x square और 3, 5, 15 माइनस माइनस अब कितना हो गया 2x और प्लस कितना हो गया 3 अब यहां देखेंगे कितना दिया था remainder px plus q बट मेरा remainder कितना है तो हम लोग का remainder है 2x plus 3 now 2x plus 3 equal to px plus q तो now comparing method कौन सा method comparing ठीक है तो comparing method में हम लोग क्या करते हैं बच्चों तो comparing method में हम लोग एक्स एक्स cancel so p की value 2 then q की value 3 तो मेरा पी की value 2 q की value 3 very good all of student तो clear हो गया इस तरह के question बिलकुल घवडाना नहीं है डरना तो बिलकुल नहीं है अच्छे से समझना है और question को करना है very good शिवेश शक्रवर्ती चलिए next question बच्चों समझते हैं देखिए यह कर रहा है find the value of a and b is exactly divisible by 2x xyr minus 5 and find a and b तो जहां एक बार दिया रहेगा remainder की value और एक बार exactly divisible है तो divisible है तो ऐसे question में हमेशा remainder equal to 0 लगाके करते हैं यानि 2 x xyr minus 5 में हम लोग 6 x4 plus 8 xq minus 5 x xyr plus x plus b है तो हम लोग क्या करेंगे divide करेंगे और जो finally remainder आएगा उसी से हम लोग क्या कराएंगे comparing कराएंगे तो divisible का मतलब हमेशा समझना है divisible का मतलब हमेशा remainder equal to 0 और इसको comparing कराते वक्त हम 0 को now x के रूप में है तो 0 x plus 0 लीग सकते हैं now we can write in the form of क्या 0 x plus 0 ठीक है इस पर ध्यान देना है तो चलिए कोशन को करते हैं इतना clear है reply में से all students ठीक है स्वास्तिक अन्रूद सिवेश खुश्बू अंजली चितीज विवेक all student reply में से अस्यानो चलिए सभी लोगा clear है तो करते हैं कैसे करेंगे देखो यहां highest degree को देखा जाता है हमेशा कब तक रुखना है जब highest degree होगा तो चलिए यहां पर multiply करते हैं तो कितने बार में करेंगे थ्री एक्स एक्स वाय है तो थ्री टू जा शिक्स एक्स फोर माइनस फाइफ थ्री जा फिप्टीन एक्स एक्स वाय है नाव निगेटिव पॉस्टीव कैंसल highest degree सबसे पहले लिखते हैं 8xq और यहां पर 15-5 10x एक्स वाय है फिर क्या है फाइनली ax प्लस b एक साथ इसमें उतार सकते हैं यह divide में ऐसे कर सकते हैं फिर हम लोग करेंगे यहां पर 8xq सो फोर से करना है तो फोर एक्स तो टू फोर्जा 8xq और फिर फाइव फोर्जा 20x ठीक है माइनस हो गया cancer यह प्लस हो गया तो फाइनली टेन एक्स एक्स वायर अब यहां पर हो जाएगा ax plus 20x plus b अब फाइनली देखा हाई इस डिग्री एक्स एक्स एर यहां भी हाई इस डिग्री एक्स एक्स एर तो अभी जाएगा 25.10 5 ताइम्स तो 25.10 xx एर 55.25 अब यह पोस्टिव यह नीगेटिव तो फाइनली मेरा remainder आया AX plus 20X plus B plus 25 अब यह अब यहां से ध्यान में रखना है तो इस पर ध्यान रखना है तो क्या आया यहां पर remainder AX plus 20X तो अब देखोगे यहां पर बच्चों X X को कौमा ले सकते हैं तो हम यहां A plus 20 लिख सकते हैं अब plus यहां पर जो B की value है वो B plus 25 है अब comparing कराना है now comparing we get क्योंकि 0 plus X 0 into 0 हम करेंगे तो कितना हैगा 0 यहीं पर ध्यान देना है यानि now क्या कराना है comparing method यहीं कराना है यहीं से comparing we get ठीक है comparing कराते रहना है तो X X cancel so इतना equal to यानि A plus 20 equal to 0 तो A की value आ जाएगी minus 20 और B plus 25 equal to 0 so B की value आ जाएगी minus 25 यानि A की value आ गई minus 20 और B की value minus 25 ठीक है very good चलिए चंद्रेश चक्रवर्ती वेरी गूड पांडे जी चिती जी वेरी गूड और अब इस पर हम लोग सीखेंगे ओलम्पियार टाइप कोश्चन नहीं इस तरह के बोर्ड कोशन हम लोगों ने सीख लिया अब ओलम्पियार टाइप कोश्चन इस परकार के कैसे चेंजेज होते हैं चलिए बहुत सारे बच्चों ने हम सारे जितने भी ओलम्पियार कोश्चन होंगे तो हम उसमें क्लियर कराएंगे ठीक है तो रिप्लाई मी मौहमध हसन जी कोश्चन कुछ क्लियर हुए क्या है और एक एक स्वायर प्लस टू एक प्लस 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 पाइप तू भी अप फैक्टर ओ इतना फैक्टर तो मैंने बोला था कि देखिए फैक्टर का मतलब हमेशा आप यह समझे इट मेंस डिवीजबल और डिवीजबल का मतलब इट मींस रिमेंडर इक्वाल टू जीरो रिमेंडर इक्वाल टू जीरो फैक्टर सब्द का मतलब यह है ठीक है तो यह ध्यान में रखना है रिमेंडर इक्वाल टू जीरो वेरी सिंपल कोश्चन ठीक है इस तरह के कोश्चन तो या हाई इस डिक्री को देखना है यानि हम क्या करेंगे जो एकसि वएर बिलस् टू एकस प्लस फाइप में हम लोग डिवाइड करते हैं x4 लफा एकसि और प्लस बीटा अब इसमें ड़ते हैं डिवाइड से आप ड़्लोग डरते है हाईज डिग्री देखा करिए तो so x4 का कैसे होगा x x2 से तो x में x x2 का करेंगे तो x2 x x2 क्या हो जाएगा x4 ठीक है और फिर हम लोग 2x में करेंगे x x2 का तो आ जाएगा 2x q और फिर 5 से करेंगे x x2 का तो हो जाएगा 5 x x2 अब किते क्यों कहेंगे कि यहां पर क्यों नहीं लिखे क्योंकि यह अलफा है अब बता रहे हैं क्यों नहीं लिखे सबसे पहले हम –5 x x2 को देंगे जो हाइस दिगरी है 2 x q यह सिंबल चेंज हो जाएगा –2 x q –5 x x2 और तब देंगे हम अलफा x x2 और प्लस बीटा यहीं डिवाइट पर ध्यान देना है ठीक है बिलकुल चलिए अच्छे से ध्यान देना है ठीक है चंद्रेश पांडे जी यहां पर ध्यान दीजिए ठीक है questions पर कि हम लोग को कैसे करना है कहां पर ध्यान देना है ठीक है सर यह कौन है तो बिलकुल चंद्रेश पांडे जी आप अच्छे से ध्यान दे ठीक है अब केवल करना कोशन पर ध्यान देना है चलिए हर्शित कुमार ध्यान दीजिए इस पर तो हम लोग कैसे करेंगे माइनस 2x में अब मल्टिप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा माइनस 2x3 और इसमें हम लोग करेंगे तो कितना हो जाएगा minus 2, 2, 4 x किनारे करेंगे x x y ठीक है x x y में आएगा तो इस पर कर लेंगे जो value आएगा symbolic form minus 4 x x y तो किया हाँ पर आ जाएगा minus 4 x x y और 5, 2, 2, minus 10 x किनारे में हम लोग करेंगे क्योंकि x की value नहीं है तो यह positive negative यह positive negative से positive यह cancel हो गया 5 में से 4 highest degree x x y अब यहाँ पर alpha x x y अब यहाँ पर beta minus 10 x तो कब तक करेंगे जब highest degree यहाँ पर x x y है तो highest degree x x y है तो हम लोग 1 से भी कर सकते हैं 1 से करेंगे तो क्या हो जाएगा x x y फिर 2 x फिर 5 तो finally minus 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 cancel अब यहाँ पर बचा alpha x x y यहाँ पर हो जाएगा minus 12 x यहाँ पर हो जाएगा minus 5 और plus last में बीटा अभी भी higher degree x x y है तो हम लोग alpha से कर सकते हैं ध्यान में रखना है ठीक है तो alpha से करेंगे तो कितना आजाएगा alpha x x y multiply करेंगे तो क्या हो जाएगा alpha x x y बच्चा है मेरा minus 12 x minus 5 plus beta तो alpha से करेंगे तो alpha x x y फिर 2 से करेंगे तो आजाएगा plus 2 alpha x और 5 से करेंगे तो 5 alpha minus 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 so cancel तो कितना आजाएगा minus 2 alpha x minus 12 x ठीक है minus 5 alpha और यहाँ पर आजाएगा plus beta minus 5 equal to remainder कितना 0 यहीं पर comparing करा दें 0 x plus 0 अब हम लोग x की value एक साथ ले लें तो minus 2 यहाँ एक साथ इसको रख सकते हैं हम लोग तो अब चलिए यहाँ पर कर लिए इकवरल टू 0 x तो x x कैंसल तो alpha की value कितनी आ गई ठीक है इस पर ध्यान देना है चलिए sir in quotient में will negative 1 बिलकुल ले सकते हैं ठीक है चलो सभी लोग ध्यान दो हाँ चंद्रेश पांडे जी तुम लोग comment पर मत ध्यान दो तुम लोग इस पर ध्यान दो ठीक है चलिए sir in quotient will be negative हाँ quotient से कोई मतलब नहीं है हम लोग कोई भी value कर सकते हैं इस पर ध्यान देना है स्वास्तिक quotient पर ध्यान देना है कि कैसे हम लोग value को ध्यान दे रहे हैं या कैसे put कर रहे हैं और फिर हम लोग यहाँ alpha की value put करके beta की value निकालेंगे तो finally answer is equal to 6 and 25 जैसे हम लोग ध्यान दिये हैं यहाँ पर निकाले तो क्या है minus 2 alpha minus 12 equal to 0 so 2 alpha equal to 12 minus minus cancel तो यहाँ पर ध्यान देंगे तो 2 6.12 so finally alpha equal to 6 हाँ बिल्कुल सही चलिए negative positive पर ध्यान देना है उसी पर value को हम लोग को करना है या सीखना है कि वो part हम लोग को कैसे होगा ठीक है और फिर finally करेंगे तो minus 25 है ठीक है very good हाँ minus minus हम लोग ध्यान में रखेंगे minus 6 minus 25 भी कर सकते है 6 and 25 भी कर सकते है common के द्वारा ठीक है स्वास्तीक clear हुआ चलिए हाँ minus 5 x square plus 4 x square minus x square विल्कुल कर सकते हैं अब चलिए next question से समझते है अब हम लोग सीखेंगे theory of चलिए and by वेरी वेरी इंपोर्टेंट, ठीक है बच्चों, ओके, तो किलियर कर लेना है स्वास्तिक, माइनस प्लस जो भी प्रब्लेम होगा उसमें करना है, 6 and 25 is the answer, ठीक है, घबडाना नहीं है ऐसे कोश्चनों में, ठीक है, ओके, कोई बात नहीं है, आपको करना है उसको कोश्चन को, ठीक है, चलिए, प्रोसेश जान लिए, किलियर, अब हम लोग समझेंगे, इस पर ध्यान देना है, तो बच्चों किलियर, रिप्लाई मी, सेहस यानो, all students are reply me, किलियर, चलिए, मुहमाद असन जी, yes, किलियर, और सभ भी बच्चे, जल्दी से हमको करें, हम लोग प्रोसेश सीखने वाले है, theory of addition and subtraction, चलिए, खुश्बू सिंग, किलियर, और next, अंजली, very good, किलियर, स्वात्विक, जल्दी बुलिये, स्वास्तिक, हाँ, हर्सित, हाँ, बिल्कुल हर्सित, एक कोशन प्रूफ वाला था, आगे आएगा, भी घबडाना नहीं है, ऐसे मैंने solution WhatsApp ग्रूप पे दे दिया है, उसका की कैसे करना है, जब भी factor होता है, मतलब X की value होता है, ठीक है, बताएंगे उसमें, चलिए, very good, very good, तो अभी ध्यान लेते हैं हम लोग कैसे ध्यान देंगे addition and subtraction पे हम लोग क्या करेंगे, clear करना है इस पे, ठीक है, तो addition का मतलब जैसे कोई भी, जैसे question कहा है, what must be subtracted from the, इतना will be so that the resulting polynomial exactly divisible by इतना, exactly divisible हो, तो exactly divisible में remainder equal to हमेशा, क्या आना चाहिए, 0, यानि सारे process CC पे है, clear होना है, theory clear कर लेते हैं, तो इस पे हमेशा remainder equal to क्या आएगा, 0, इस पे ध्यान देना है, तो remainder equal to 0 आएगा, तो उसमें question पे हम लोग कैसे ध्यान देंगे बच्चो, ठीक है, process पे ध्यान देना है, तो अगर हम कहें कि 5 में for example द्वारा समझते हैं, कि अगर यहां हम 5 को divisible करते हैं 16 से, यहां पे 5 को divide करते हैं, तो 5, 3, 15, तो कितना आ गया, 1, यानि remainder आ गया 1, तो करहें कि हम, यानि 16 में subtract, क्या subtract करें कि यह जो है divisible होगा, सभी लोग answer हमको बताएंगे, ठीक है, आप तो clear होगया, एकदम simple example में समझ रहे हैं, कि 5 को 16 से divisible कर दिया जा रहे है, तो remainder कितना बच रहा है, 1, तो सर, अब से, अनरूत जी, अभी हम लोग जो question पर ध्यान दे रहे हैं, उस पर ध्यान देंगे, ठीक है, अनरूत जी, no another question in online test, ठीक है, only for whatsapp group, मैंने पहली बताया है, online classes में कैसे करना है, यह भी system को सीखना होगा, no another question, ठीक है, इसके बाद जो है, session चलने वाला है, मैंने डाला है, आपको app पे, तो उस पर ध्यान देजिए, very good, all student reply me, कि answer जो है, sir हम लोग remainder में अगर जो आया है one, तो यह one को अगर हम 16 में से minus कर देते हैं, तो वो exactly divisible होगा, क्या होगा, exactly divisible, यानि कुल मिला लुप कुला के हम कर रहे हैं, कि अगर कोई भी polynomial में exactly करना है, subtracted, तो यहां यानि remainder को subtract करेंगे, यानि जो भी remainder आएगा, वो remainder को ही subtract कर देंगे, यानि one को subtract कर देंगे, ठीक है, तो यानि हम लोगों को यहां remainder में subtract करना है, चलिए, अब ये तो हम लोग subtract का trick सीखें, यानि जब भी subtract रहेगा, remainder को सबस्ट्रेक्ट कर देंगे किसमें पी एक्स में से लेकिन यहां पे इंट्रेस्टिंग आने वाला है एडीशन में यहां सबस्ट्रेक्ट किते बच ऐसे समझते हैं कि सबस्ट्रेक्ट पूछा है यानि रिमेंडर को सबस्ट्रैक कर देंगे तो थोड़ा एडीशन में चेक करी कि एडीशन में ट्रिक्स क्या है ठीक है एक्जामपल लेते हैं चलिए इसी का ले लेते हैं अब 5 में 16 का डिवीजबल कर रहे हैं तो 5, 3, 15 रिमेंडर 1 आ गया तो अब कराएं कि वो कौन सा नंबर है कि एडीशन करें इसमें कितना एडीशन करें कि exactly डिवीजबल होगा रिप्लाई में अंसर यानि 16 में अब एडीशन करें तो क्या एडीशन करना है not a Mohamed 4, Remender कितना है, 1 ठीक है तो ने रहे, no all students are wrong, wrong हो गया आप यह एडीशन पूछा है, क्या पूछा है, एडीशन, कितना एडीशन करना है तो इसमें हम लोगों को minus one addition करना है यानि इसमें भी नाम है addition but करना है subtraction क्या करना है subtraction देख लिजिए यहां पर क्यों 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 अच्छे से ध्यान दीजिए नहीं तो wrong हो जाएंगे क्योंकि dawn कभी wrong नहीं होता है अच्छे से theory को सीख लीजिए यहीं पर गड़वड होता है यहां क्या है सबस्ट्रैक्ट तो मन में आता है सबस्ट्रैक्ट तो सबस्ट्रैक्ट क्या remainder यह addition भी रहेगा तो भी हम लोग उसमें सबस्ट्रैक्ट करेंगे not add यानि क्या करेंगे यानि माइनस रीमेंडर एड करेंगे क्या करेंगे माइनस रीमेंडर जो भी आएगा यानि हम लोग क्या करेंगे इसमें माइनस वन एड करेंगे यानि जो भी रीमेंडर आएगा उसमें हम लोग माइनस वन हैड करेंगे सो 16 माइनस वन कितना आगे 15 अब 15 डिवीजबल होगा क्यों करेंगे अभी बता रहे हैं क्योंकि माइनस वन करेंगे तभी यह Exactly Character कर रहा है यानि यहाँ पोजिटी वहां माइनस रिमेंडर कर रहे रहे हैं यानि माइनस लगा देंगे only one sir क्यों नहीं होगा क्योंकि 16 में अगर one add करेंगे तो यह 17 हो जाएगा 5 से not divisible होगा not divisible 17 सत्य प्रकास reply me very good सत्य प्रकास जल्दी बुलिए special for you clear हुआ आपका सत्य प्रकास clear हुआ only one क्यों नहीं होगा क्योंकि one add करेंगे तो यह 17 हो जाएगा ठीक है जल्दी बुलिए तो हम कोशन समझाते आपको कि कैसे करेंगे ओके चलिए clear हो गया तो कैसे करेंगे बच्चों ध्यान में रखना है यानि आपको ध्यान देना है यानि addition का tricks note कर लीजिए गलती कभी भी मत करिएगा ठीक है यही होता है अगर अच्छे से नहीं थ्यूरी समझेंगे तो कोशन रॉंग हो जाएगा ठीक है तो चलिए जैसे मैंने इस कोशन को दिया है तो कैसे करेंगे 3XXWire माइनस एक्स प्लस 4 में डिवाइड करेंगे 6X4 7XQ 27XXWire माइनस 25X प्लस 25 ठीक है तो इसमें जो रिमेंडर फाइनली आएगा आप जब इसको डिवाइड करेंगे ठीक है तो रिमेंडर सपोर्ज जो भी आजाए इसमें करी लेते हैं तो 3 2 जा 6X4 है इस डिवरी 6X4 फिर माइनस 2XQ 4 2 जा 8XXY निगेटीव पोस्टिव निगेटीव 729 XQ यहां 18XXY यहां 25X फ्लस 25 अब किसे करेंगे 3X 3 3 जा 9XQ फिर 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 3XXY फिर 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 लववश अभ़ लवश तनस पिर 21XXY minus 37x plus 25 7 3 7s are 21x xy minus 7x plus 28 plus minus cancer minus 30x minus 3 clear remainder कितना आया minus very good minus 30x minus 3 यानि हम लोग exactly divisible होने के लिए जो ये है px इसमें हम लोग कितना minus करेंगे तो minus 6 sorry minus 30x finally remainder आया minus 30x minus 3 हम लोग subtract कर देंगे चलिये यानि इतना subtract कर देंगे तो हम लोग का exactly divisible होगा directly ठीक है next question यही एंसर है क्योंकि जो subtracted होता है इसमें डेरिक्ट जो remainder होता है उसी को minus करेंगे तो आप इसमें check भी कर सकते हैं अगर इसको minus करेंगे तो यहीजेक्टली divisible होगा लेकिन यहीं केस में what must be added इतना so that resulting polynomial divisible by इतना ठीक है तो जब भी divisible के केस में होगा जैसे added जो भी added करना होगा तो अब इसमें जैसे 4x4 minus 5xQ minus 39x x2 minus 40x minus 2 तो sub-extracted के केस में जो remainder बसता है वही sub-extract हो जाता है डाइरेक्टली लेकिन added के केस में add का tricks देहां देना है add का tricks है addition में जो remainder आएगा तो उसमें हम लोग नाम है add के वाल ये नाम है ये क्या है नाम का है ये काम का नहीं है not हम कहेंगे इसमें कि remainder are not adding जो remainder बच गया जैसे ये बच्चे जानते हैं कि जो remainder बच गया वही sub-extracted तो जो remainder बच गया वही added no added के case में remainder भी subtract होता है यही बताना चाहरे है ठीक है add होगा लेकिन क्या add होगा तो यहाँ पर add होगा तो क्या होगा minus remainder add होगा यही tricks note कर लो यानि जो बचेगा उसमें minus remainder add होगा यह ध्यान देना है added के case में खासकर ये question में यानि tricks क्या है अगर add पूछेगा तो जो remainder बचेगा उसमें minus remainder add होगा यानि हम यह बोलेंगे कि minus remainder जो भी value आ जाएगी for for example जैसे माल लो हम इसमें divide कर रहे हैं चलो करके बता देते हैं आज का last question ध्यान दो तो कैसे करेंगे हम लोग इसको tricks note कर लेना सभी लोग clear है reply में इसस या no clear है हरसित minus लगा देना है बिल्कुल minus लगा देना है tricks है लेकिन कैसे ध्यान में रखना है चलिए ठीक है देखते हैं question को तो कैसे करेंगे 4XXY plus 7X plus 2 divide करते हैं सभी लोग लीक लीजिए सर माइनस से multiply कर देंगे remainder में क्यों माइनस से multiply क्या करना है माइनस लगा देना है बस हो गया ठीक है tricks हाँ very good चलिए तो कैसे करेंगे देखिए आपर 4X4 यहां करेंगे हम लोग XXY से तो 4X4 हो गया अब यहां X से करेंगे 7 से तो कितना हो जाएगा प्लस 7XQ प्लस 2XXY तो माइनस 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 कैंसर माइनस माइनस 12XQ माइनस 2 41XXY माइनस 40X माइनस 2 अब यहां पे 3 बार में माइनस 3X तो माइनस 12XQ हां 7 3 जा 21XXY और 2 3 जा 6X प्लस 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 अब करेंगे 1 में से 1 कितना आ जाएगा 0 4 में से 2 माइनस 20 XXY माइनस 40X माइनस 2 अब करेंगे 4 5 जा माइनस 20XXY माइनस 35X माइनस 10 चैंसल यह बचा माइनस 5X यह बचा प्लस 8 यानि रिमेंडर बचा है माइनस 5X प्लस 8 तो वाट इस दा अड़ेट तो देन हम रिमेंडर में क्या लगाएंगे माइनस रिमेंडर अड़ करेंगे तो यानि माइनस 5X प्लस 8 तो क्या करेंगे यहां पर 5X माइनस 8 तो क्या लिखेंगे 5X माइनस 8 इस अड़ेट इस नमबर तेन तो इग्जैक्टली डिवीजबल ठीक है तो इसमें माइनस रिमेंडर आड़ करना है यानि वो कौन सा नमबर होगा आप चेक भी कर सकते हैं इसको यानि 5X माइनस 8 हम लोग इसमें आड़ करेंगे तो यह इग्जैक्टली डिवीजबल होगा तो ट्रिक्स ध्यान देना है ठीक है बच्चो तो आज के लिए इतना ही होमवर्क नोट कर लीजिए यह आपको इंपोर्टेंट होमवर्क है कितने 1, 2, 3, 4 ठीक है 4 होमवर्क है ठीक है और इसके बाद आप लोगों को अनलाइन टेस्ट कैसे दिया जाता है मैंने आपको भेजा है वाट्सअप ग्रूप पे उस पे आप क्लिक करके मेरा देख लीजिए जिन बच्चों का ओनलाइन टेस्ट कलका छूटेगा या जो नहीं दिये है उनके पैरेंट से मैं मिलूँगा ठीक है इंपोर्टेंट ही है ध्यान में रखी है कि कैसे ट्रिक्स पे काम करेंगे ठीक है यह सारे इंपोर्टेंट कोशन है सारे बोड में आएंगे तो इसको प्रैक्टिस कर लेना है ठीक है यह बच्चों नोट कर लो होमवर्क टोटल इसके बाद आप लोगों का बच्चों लास्ट लेक्चर इसमें पॉलिनोमियल का चलेगा केवल केस स्टडी कोश्चन ठीक है तो आज के लिए इतना ही बच्चों थैंक यू जल्दी से आप ऑनलाइन टेस्ट वाला जूर जाईए आप लोग जल्दी से